हलो बच्चों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी कफी बियार स्टडी में आज किस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कलाफ 10 की यानि कॉक्षा 10 की एंसी एर्टी मैथमेटिक्स इक सस्थाइच 6.3 परसना वली 6.3 का परसन संक्य आठमा कुष्चन आपके सामने इस स्क्रीन पर है हिंदी और इंग्लिस दोनों भासाओं में लिखा गया है पहले हम हिंदी में पढ़ेंगे इंग्लिस म्यूटियम वाले कुष्चन खुद से पढ़ ले इस question में चितर नहीं दिया है इकर नहीं दिया है हमें खुद से बनाना है पढ़िए किरा कि समांतर चतुरभूज ABC की बढ़ाई गई भूजा AD पर इस्थित E एक बिंदू है मतलब समांतर चतुरभूज ABCD एक आपको बनाना है इसका ये मतलब है इस वह था है और समांतर चतुरभूज के बारे में कहघा कि समांतर चतुरभूज ABCD की बढ़ाई गई भूजा AD पर यानि जो उसकी भूजा AD है उसको क्या करा गया आगे बढ़ा दिया गया यहां से पर इस्थित E एक बिंदू है यानि जो बुजा बढ़ाई गई यहां पर क्या है कि यहां पर एक हिस्ति तो मैंने लिख दिया आगे कहता है तथा पी इचा सीडी को एफ पर पतिछेद करती है मिंस इंटरसेक्ट करती है यह बुजा है यहां से देखना यह सीधा यह सीडी को यह पर क्या कर रहें इंटरसेक्ट कर रहें तो कहरा सिध कीजिए प्रूब कीजिए कि यह वाला जो ट्रैंगल है ना भया इसके क्या है सिमलर है इनके क्या होता है एक जैसे होना चाहिए जैसे देखो दुनों इंक की गोट लेक जैसी है लेकिन यह कांगरेंस नहीं है यह कांगरेंस हो सकती है तो कि इनकी बनावाट दूर्दसा सब पुछ जैसी है बलकि कलर थोड़ा तो इसको हमें मिटाना नहीं फिलाल मैं आपको समझाने के लिए इसको मिटा दिया वह करेंगे दोनों ट्रेंगल लेंगे जिन में प्रूब करना है एक ही आप लोग इंग्लिश मीडियम ले लिखेंगे इन ट्राइंगल के बीए एंड पी कई की एफिन के इंदि मीडिया बच्ची लेखेंगे तिरभूज एविए और हाल मैंने लिखिये दिरभूज A, B, E और दिरभूज C, F, B, A ठीक है यानि इसमें पूरे में और इसमें जो मैंने अभी दिखाया इन दोनों में क्या बिटा ऐंगल A, Equal ц, Engel A, Equal Engel C, ऐसा क्यों है रीजन भी लिखना पड़ेगा आपको, कोष्टक में लिख लो, समांतर चतुरबूज के समोकोड, समांतर चतुर्भूज के समौ्ख एंग्लिस मेले लिखते हैं अप्पजीट एंगल आफ पयरलो ग्राम एंक्रम्र नाइड पैंगल आफ को घुरा है कोडूदी ए यह समांतर चतुरभूज के समुख कोड्शर में कोडी हिंदी में जरूरी नहीं एक है सब्सक्राइब कोई भी ट्रेंगल सम रूप है या सरवंग सम है इसके लिए हमें कई रूल करने होते हैं आपने देखा होगा पीछे या तो इसके दो बुजाएं बराबर हो जाएं या दो कोण बराबर दिखा दे तो हम सम रूप दिखा इक एंगल तो बराबर हो गया। एक एंगल आगर और बराबर हो जाते हैं तो सम रूप हो सकता है तो चल्ए ठीक है आगे नेक्स डिट अप इन दोना एंगल में फिर से लेंगे लेको पेटा इसमें एंगल A, angle C के बराबर हुआ ना इसमें angle F जो है angle B के भी बराबर वो कैसे है वो कैसे है मैं आपको बताऊं ये वाला B नहीं परिए ये नहीं नहीं इसे आएगा ये वाला B ये F जो है ये B ये भी बराबर है क्यों? आप नीचे लिखो मैं बताता हूं इसका जो C, F, V जो है F ये बराबर है क्यों है क्योंकि ये alternate interior angle है alternate interior angle alternate का मतलब होता है एक अंतर interior मतलब अंता लिखो एक अंतर अंता कौन एक अंतर अंता कौन alternate interior angle होने के नाते क्या ये दुनों भी बराबर है यानि आपका जो F है वो भी B के बराबर है ये दुनों बराबर हो गया ना आप लिख सकते हो चूकी A, V, E चूकी A, V, E और ऐसे लिख लो तुरुबी तिरभूज लगा लो आगे चूकी तिरभूज A, V, E और तिरभूज C, F, V के दो संगत कौन संगत कौन मतलब corresponding angle तो corresponding angle क्या है? इक्वल है यानि बराबर है आता हा? आता हा? बोल रहा हूँ उसे लिख ले ना? या इस लिए या आता हा? लिखो अब उसके आगे इसको लिखो जो मैं लिख रहा हूँ ठीक है? एंगल A, B, E similar to angle यह similar का चिंद है आप ऐसे बना लो आपके book को गरारा में बना होगा आप देख ले ना? ठीक है? यह ऐसे बनता पिटा पैसे जानते हो? आप इसक्रिट के अगर देखो तो मैं आपको इसमें फिकर बना के देखाया हूँ आप देख लो यहाँ पे ऐसे बनता है थोड़ा सा यह ऐसे इसके एंगल C, F, D, K सुनो क्या है? बरावर है मदलब समरूप हो गए clear? ठीक है? region क्यों? क्यों लिख लो? यह तो लेकिन उपर बताई थी या आप समझ गए A, A से आई लिख लो A, A एंगल एंगल प्रोपर्टी से ठीक है? दोनों क्या हुए? एंगल एंगल बराबर हो clear? किसी को कोई doubt है थो बताओ कोई doubt नहीं नहीं अगर कमेंट करो अगर doubt है तो निसंकोच comment करिए मैं बताऊंगा दिक लेजिए स्क्रेंसार्ट लेजिए मैं सामने साथ जल्दी करिए चलो बटा, फटा, फटा, फट्ट कोई doubt है थो comment करिए वीडियो को जादा आफ जादा करिए और पढ़िए इन तिन घंटे की अड़ी उड़ी